Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। इस तरीके के door mat, floor mat, carpet कुछ भी बना सकते हैं बहुत ही सिंपल ट्रिक के साथ। इस वीडियो में बिल्कुल न्यू ट्रिक है, आपको बहुत पसंद आएगी, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा। पुराने कपड़े भी आपके यूज़ हो जाएंगे और सबसे अच्छी बात है ये वॉशेबल है। मार्केट से आप लेने जाते हो तो बहुत महंगे मिलते हैं। मार्केट स्टाइल ही डोरमैट बनाएंगे आज, तो चलिए बनाना सीखते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है सबसे पहले बेस, जैसे हमेशा लेती हूँ, डेनिम का फैब्रिक लिया है। ये स्लिप नहीं होता है फ्लोर में और हमारे डोरमैट में बहुत मजबूती आती है। तो इस तरीके से मैंने पुरानी डेनिम से कट किया है। आप पुरानी ट्राउज़र, पुराने कर्टेन कुछ भी यूज़ कर सकते हो, बस बेस हमारा मोटा होना चाहिए। यहाँ पर मैंने न्यूज़पेपर के बराबर ही बेस लिया है, तो न्यूज़पेपर पे पहले हम पैटर्न को कट करेंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। तो जो ये न्यूज़पेपर है इसके एक कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। तो आप जितने बड़े साइज़ का बनाना चाहते हो आपको सारे इंस्ट्रक्शंस ऐसे ही फॉलो करने हैं। साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो, छोटा बड़ा जैसा करना चाहो, बस आपको कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते लाइन ड्रॉ करनी है। तो ये मैं इंची टेप से कर रही हूँ कि बड़े साइज़ में है, स्केल वगैरह से भी आप कर सकते हो, बस लाइन आपकी स्ट्रेट होनी चाहिए। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने क्रॉस में कर लिया है। अब इसी पे हम कट कर लेंगे। तो ये डोरमैट इतना खूबसूरत बनता है कि फिर आप मार्केट से लेना भूल ही जाओगे। बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारा ये डोरमैट बनेगा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत। वेस्ट कपड़ों से देखिए इस तरीके का पैटर्न आ चुका है। अब क्या करना है, जो नीचे वाले और ऊपर वाले ये पैटर्न थे ना, इसको हम वाइट फैब्रिक पे कट करेंगे। तो कपड़ा हमारा डबल है, इस तरीके से रख लेना है। रखने के बाद हम इस पर निशान लगा लेंगे। पैटर्न को ही ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद इसी पैटर्न पे हम इसे कट कर लेंगे। तो कपड़ा हमारा डबल फोल्ड है तो डबल पैटर्न हमारा आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने कट कर लिया है। देखिए डबल फोल्ड है हमारा ये, तो डबल पैटर्न आ चुका है इसके साइज़ के बराबर। तो कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से भी ले सकते हो। अब साइडों के पैटर्न को कट करना है, तो यहाँ पर मैंने पिंक कलर का फैब्रिक लिया है और ये डबल है। कपड़ा हमारा डबल फोल्ड है तो पैटर्न भी हमारा डबल आ जाएगा। तो दो पैटर्न भी एक साथ कट जाएंगे। बस इसी निशान पे हमें इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर दोनों पैटर्न भी कट चुके हैं और एक साथ हमारे ये दो पैटर्न आ गए। बाकी ये दो वाइट पीस जो हैं ऊपर की तरफ, इसको ऐसे रखना है। तो एक बार मैं अरेंज करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से आ जाएगा। तो अभी दो पैटर्न को साइड में कर लेते हैं। दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रखना है और कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए हमें सिलाई लगाना है। ध्यान रखिएगा जब आप ये सिलाई लगाइएगा तो आपको कपड़े को बहुत नहीं खींचना है, क्योंकि कपड़ा हमारा थोड़ा सा और में तिरछे में है, इसलिए कपड़े को खींच कर मत सिलाई लगाइएगा, बिल्कुल हल्के हाथों से सिलाई लगाइएगा।
अब देखिए इस वाले पैटर्न के दोनों सीधी साइड आपस की तरफ रखते हुए कॉर्नर से कॉर्नर मिला लीजिए और सिलाई लगा लीजिए। इसमें भी सिलाई हमें खींच के नहीं लगाना। सिलाई लग गई। अब देखिए कुछ इस तरीके का ये पैटर्न है। अब इन दोनों को आपस में ज्वाइन करना है, तो इन दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ कर दिया, कॉर्नर से कॉर्नर मिला लेंगे और सिलाई लगा लेंगे। तो कपड़ा और में है, बहुत खींच के सिलाई मत लगाइएगा। इसे भी हम हल्के हाथों से सिलाई लगा लेंगे। सेट करते जाइए और स्टिच कर लीजिए। स्टिच हो गया और देखिए ये हमारा वन पीस में आ चुका है। अब इसी पे आप चाहो तो प्रेस कर सकते हैं। तो देखिए क्या करना है, ये मैंने जीन्स का जो फैब्रिक लिया था इसे रख लिया है और इसके ऊपर ये पुरानी टॉवल है इसको रख लिया है मैंने। तो ये बहुत अच्छा काम करेगा पैर पोंछने के हिसाब से, जैसे मैं डोरमेट बना रही हूँ तो इसको रख लिया है। और ध्यान रखिएगा हाफ इंच से वन इंच तक आपका एक्स्ट्रा होना चाहिए जो हमारा बेस है। टॉवेल के बराबर ही मैंने वन पीस जो ऊपर पैटर्न बनाया है इसको रख लिया है। अच्छे से पिनअप कर लेंगे चारों तरफ। जीन्स का जो फैब्रिक है इसे बढ़ा कर लेना है। जीन्स का हो या कोई भी बेस आप ले रहे हो, नीचे ट्राउज़र का ले रहे हो या पुरानी बेडशीट का ले रहे हो, बढ़ा कर लेना है। पहले आप क्रॉस में इस पर सिलाई लगा लीजिए। तो जहाँ पे ये पैटर्न के जॉइंट्स दिख रहे हैं ना, इस पर आपको सिलाई लगाना है, क्योंकि बाद में तो फ्रिल से यह हमारा हाइड हो जाएगा। तो पहले आप सिंपल सिलाई लगा लीजिए। ऐसे करते हुए यहाँ से भी सिलाई लगा लेना है। तो हमारा ये जो बेस है ना, इस पर ये अच्छे से अटैच भी हो जाएगा। अभी क्या करना है, देखिए तीन लेयर में हमारा ये कपड़ा है जिससे डोरमेट हमारा बहुत ही अच्छा बन रहा है। अब इसको सिर्फ सिंपल हमें वन फोल्ड करना है, टू फोल्ड नहीं करना है, सिर्फ वन फोल्ड में पूरे पर सिलाई लगाना है। तो यहाँ पर मैं सिक्सटीन नंबर की निडल का यूज़ कर रही हूँ, आप एटीन नंबर की निडल का यूज़ कर सकते हैं अगर आपकी सिक्सटीन नंबर की निडल काम ना कर रही हो तो। सिंपल हमें फोल्ड करना है और चारों तरफ सिलाई लगा लेना है। तो हमारा ये बॉर्डर जैसा बन जाएगा। और जो रफ साइड आपको लग रही होगी ना कि सिंपल एक फोल्ड किया है तो रफ साइड है, ये हमारा बाद में हाइड हो जाएगा। अब हम चारों तरफ का सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे। तो बस जितनी भी लंबाई और चौड़ाई का आप बना रहे हो इसका हमें सेंटर पॉइंट निकाल लेना है। इस तरीके से देखिए चारों तरफ का सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। अब इन सेंटर पॉइंट को आपस में मिला लेना है। तो इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना है तिरछे में, जहाँ जहाँ सेंटर पॉइंट आ चुका है आपस में मिला लेना है इसको। तो ये डोरमैट जितना सिंपल है उतना ही खूबसूरत है और बहुत यूज़फुल है। इस तरीके से सेंटर पॉइंट मिला लिया, ये पैटर्न हमारा आ चुका है। अब मैंने कपड़े की पट्टी ली है, थ्री पॉइंट फाइव इंच की कपड़े की पट्टी ली है मैंने। अब इसको ज्वाइन कर लेंगे आपस में और खूब लंबी पट्टी बना लेंगे। तो एक बार में आप पूरी पट्टी को स्टिच करके रेडी कर लीजिए।
सिंपल सिंपल आपको सिलाई लगानी है। दोनों की सीधी साइड आपस की तरफ रखना है। ये देखिए जैसे इस पट्टी को ज्वाइंट किया है इसी तरीके से हम सारी पट्टियों को ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर पट्टी को ज्वाइंट कर लिया है। दोनों साइड हमें सिंगल फुट का गैप लेते हुए स्टिच करना है, फोल्ड करके दोनों साइड से कपड़े की पट्टी को फोल्ड करना है। ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है दोनों साइड ताकि रफ एजेस ना हो। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। इतनी लंबी पट्टी है हमारी। आप चाहो तो बिल्कुल सेंटर पे इस तरीके से चुन्नट डाल सकते हो जो छोटी छोटी प्लेट्स पड़ती है, पर बहुत ही इजी ट्रिक बताने जा रही हूँ आपको। आपको लेना है इस तरीके से नीडल, जो तुरपाई वाली सुई होती है ना उससे थोड़े बड़े साइज़ में है। फुट को आपको उठा लेना है। ये देखिए इस तरीके से आप पहले उठा लीजिए इसको। ये जो हमारा फुट है इसे देखिए ये उठ चुका है और ये ऐसे हिलता भी है, ठीक है, मूव करता है। तो अब क्या करना है, इसको हल्का नीचे की तरफ प्रेशर देना है, ये नीचे हो जाएगा। बस इसके सेंटर में हमें निडल को फंसा लेना है। यहाँ पे निडल को फंसा लीजिए तो कोई भी सिलाई मशीन हो आपकी ईजिली ये हो जाता है। फुट को नीचे कर लिया। अब बिल्कुल सेंटर में तो जो कपड़े की पट्टी फोल्ड की थी ना वो हमारी उल्टी साइड है नीचे की तरफ, ऊपर से हमें प्लेट्स डालनी है। तो बिल्कुल सेंटर पे निशान लगा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊँ और आपको दिखे भी कि सिलाई लग कहाँ रही है। बस जहाँ पर निशान लगाया है यहीं पे हमें सिलाई लगानी है। तो जैसे हम कपड़े की सिलाई करते हैं सिंपल सिलाई लगाते जाते हैं। अब आपको मेहनत नहीं करनी है कपड़े की चुन्नटें डालने के लिए, बार बार मशीन को नहीं रोकना है। बस आप जैसे सिलाई लगाते हो ना बस सिलते जाइए, आपकी चुन्नट ऑटोमेटिक बनती जाएगी। तो दो फिंगर से ऐसे कर लीजिए कपड़े को थोड़ा सा और चुन्नट बनाते जाइए। और ये ट्रिक आपकी डोरमैट के लिए नहीं, आप डोरमैट कुछ भी बना रहे हो, कुशन वगैरह बना रहे हो या पिलो बना रहे हो या बेबी की ड्रेस बना रहे हो, तो किसी भी चीज़ में ये काम करेगी। तो इस तरीके से आप फ्रिल्स बना लीजिए। एक बार में आपकी बहुत जल्दी फ्रिल्स बन के तैयार हो जाती है, आपका समय मेहनत सब बच जाता है। तो इस तरीके से आप फ्रिल्स बनाते जाइए और आप चाहें तो इसमें कलर कॉम्बिनेशन अपने हिसाब से ले सकते हो। पट्टियों को जैसे मैंने एक रंग का कलर का ज्वाइंट किया है, आप मल्टी कलर्स में यूज़ कर सकते हो। और डोर मैट को आप फ्रिल बना के एक साथ पूरे डोर मैट को बेस को इस तरीके से भरते हुए पूरा कंप्लीट कर सकते हो। तो बहुत सारे तरीकों से आप इस फ्रिल को यूज़ कर सकते हो। डोरमेट बनाना बहुत ईजी हो जाता है। देखिए इस तरीके से हमारी ये चुन्नट वाली जो प्लेट्स पड़ती जाती है ना, फ्रिल बनती जाती है, वो बनती जाएगी एक बार में। और देखिए बहुत कम समय में और बिना झंझट के पूरी फ्रिल हमारी अटैच हो चुकी। निडल को मैंने निकाल लिया है, वापस से आपकी सिलाई मशीन काम करने के लिए रेडी है। अब जो ये सिलाई लगाई थी मैंने और पैटर्न बनाया था, इसी पे हमें इस फ्रिल को अटैच करना है। तो देखिए फ्रिल जब बनी है ना, ये बहुत ही घनी बनी है, तो थोड़ी सी ऐठी ऐठी सी रहती है, मतलब घूमती रहती है, स्पाइरल जैसी होती है। तो आप इसको ठीक कर लीजिए, मतलब सीधी साइड ऊपर की तरफ कर लीजिए, उल्टी साइड नीचे की तरफ रहेगी। और जो सेंटर में सिलाई लगा के फ्रिल डाला है ना, बस उसी पे आपको सिलाई लगानी है। तो ये जो जॉइंट था ये भी हाइड हो जाएगा और बहुत ही खूबसूरत पैटर्न उभर के आ जाएगा।
इस तरीके से हाथों से सेट करते जाइए और स्टिच करते जाइए। तो एक बार मैंने इस साइड लगा दिया है, एक बार इसके ऑपोजिट लगा लेंगे। कुछ भी आपको फोल्ड नहीं करना है स्टार्टिंग में, क्योंकि जब बॉर्डर लगेगा तो वो अपने आप ही रफ साइड हाइड हो जाएगा। यहाँ तक स्टिच कर लिया, सेंटर पे आ गए, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कराते आगे बढ़ जाएंगे और फिर कॉर्नर तक सिलाई लगा लेंगे। एक्स्ट्रा कट कर दिया, कुछ भी मत फोल्ड करिए, बस सिलाई लगा लिया। अब जो बीच में ये सेंटर पॉइंट से पैटर्न बनाया था ना, इस पर हम स्टिच कर लेंगे इसे। तो एक बार में ये भी हमारा स्टिच हो जाएगा। जैसे कपड़े की पट्टी को स्टिच करते हैं, फ्रिल आपका वैसा ही काम करेगा। बस फ्रिल को आप पट्टी की तरह समझ लीजिए और पूरे पर सिलाई लगा लीजिए। तो इतना इजी है फ्रिल बनाना और फ्रिल को अटैच करना। कॉर्नर तक आ चुके हैं। अब इस कॉर्नर से फिर हम वापस को इसी लाइन पे जहाँ पे ये बना हुआ पैटर्न घुमा लेंगे। यहाँ तक स्टिच कर लेंगे। मैंने स्टिच कर लिया और देखिए हमारा खूबसूरत सा पैटर्न अभी से उभर के आ रहा है। अब बॉर्डर को फिनिश कर लेते हैं। तो देखिए जीन्स का जो फैब्रिक मैंने वन फोल्ड में फोल्ड किया था ना, तो ऊपर से जो धागे रेशे आएंगे वो इसी फ्रिल से हाइड हो जाएंगे। तो जहाँ जीन्स का फोल्ड ख़त्म हुआ है, नीचे जो बेस फोल्ड किया था उसी पे हमें सेंटर पे बिल्कुल फ्रिल को अटैच करना है। तो हमारा खूबसूरत सा ये डोरमैट बनके तैयार हो चुका है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। मैंने दो कलर कॉम्बिनेशन का यूज़ किया है। आप मल्टी कलर्स में बना सकते हो और सिर्फ सिंगल कलर में भी बना सकते हो। सिर्फ सिंगल आपको क्या करना होगा, कट नहीं करना होगा न्यूज़पेपर पे पैटर्न को। आप सिंगल एक कपड़े की लेयर रख लीजिए, इसके बाद पैटर्न को ड्रॉ करके फ्रिल अटैच कर लीजिए। तो बहुत सारे तरीके हैं, ये क्रिएटिविटी तो आप खुद से भी कर सकते हो। देखिए पुराने कपड़े भी यूज़ हो गए, खूबसूरत सा डोरमैट भी बन गया, जो कि आप हाथों से भी वॉश कर सकते हो और मशीन से भी वॉश कर सकते हो। मार्केट से लेते हो तो बहुत महंगे मिलते हैं। बेस में पुराने डेनिम का यूज़ किया है जो कि फ्लोर पे बिल्कुल भी स्लिप नहीं करेगा और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, अच्छा बना है बहुत। बीच में मैंने पुराने टॉवल का यूज़ किया है और इसके ऊपर मैंने पैटर्न रखा है। तो डोरमेट हमारा कम्प्लीटली बहुत खूबसूरत बना है, मजबूत तो है ही, साथ ही साथ बहुत ही अच्छा है। तो किसी भी तरीके से आप इसको यूज़ करिए, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और सबसे अच्छी बात है बहुत आसान है, फ्रिल बनाने का कोई झंझट नहीं है कि आपको बहुत टाइम लग रहा हो। आपने एक बार सीख लिया इस पैटर्न को तो आप किसी भी शेप में, किसी भी साइज़ में या किसी भी कलर कॉम्बिनेशन में इसको बना सकते हैं। I hope मेरा ये सिंपल सा आइडिया आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर आ चुके हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.